Hello student, welcome to Navankur Digi lessons class. मैं Seema Sadh एक बार पुनः आपके बीच उपस्थित हूँ और आज आप मेरे साथ इस वीडियो में क्लास सेवेंथ की सोशल साइंस के चैप्टर नाइन के क्वेश्चन आंसर हल करेंगे, जिसका नाम है तापमान। तो आइए हम सबसे पहले शुरुआत करते हैं सही विकल्प से। सही विकल्प का हमारा पहला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस ऊंचाई पर ताप एक अंश कम होता है? तो हमें इसकी ऊंचाई बतानी है। आ इसके ऑप्शंस हैं, आ छः सौ इक्यावन मीटर, बा है एक सौ छप्पन मीटर, सा एक सौ पैंसठ मीटर, दा है पाँच सौ इकसठ मीटर। इसका जो सही आंसर है वह है सा एक सौ पैंसठ मीटर। तो एक ताप की जो ऊंचाई है वह है एक सौ पैंसठ मीटर पर कम हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वायु के गर्म होकर ऊपर उठने की क्रिया कहलाती है। इसके ऑप्शंस हैं आ संचलन क्रिया, बा विकिरण क्रिया, सा संवहन क्रिया, दा परावर्तन क्रिया। इसका जो सही आंसर है वह है सा संवहन क्रिया। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है खाली स्थान या रिक्त स्थान का। रिक्त स्थान का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो इस प्रकार है, सूर्य द्वारा ताप के विसर्जन को खाली स्थान कहते हैं। तो इस खाली स्थान में जो शब्द आएगा वह आएगा सौर विकिरण। सूर्य द्वारा ताप के विसर्जन को सौर विकिरण कहते हैं। आंसर नीचे दिए हैं। सेकंड है खाली स्थान, पृथ्वी द्वारा पुनः विसर्जित ताप को खाली स्थान कहते हैं, यानी कि पृथ्वी के द्वारा पृथ्वी के द्वारा पुनः विसर्जित ताप को पार्थिव विकिरण कहते हैं। तो इसके में जो शब्द आएगा खाली स्थान में वो क्या है? पार्थिव विकिरण। तीसरा हमारा खाली स्थान है अधिकतम और निम्नतम ताप के बीच के अंतर को खाली स्थान कहा जाता है। तो इसमें शब्द आएगा तापांतर। अधिकतम और निम्नतम तापमान के बीच के अंतर को तापांतर कहा जाता है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन लघुत्तरीय प्रश्न का है। लघुत्तरीय प्रश्न में पहला प्रश्न है, तापमान किसे कहते हैं? इसका आंसर है वायुमंडल में उपस्थित ताप की मात्रा के मापन को तापमान कहते हैं। क्या है तापमान? वायुमंडल में उपस्थित ताप की मात्रा के मापन को तापमान कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु गर्म होने की तीन क्रियाएं कौन-कौन सी हैं? तो वायु किन तीन क्रियाओं के द्वारा गर्म होती है? इसके आंसर हैं या इसका जो आंसर है वो इस प्रकार है, वायु गर्म होने की तीन क्रियाएं संचलन, संवहन और विकिरण है। मीन्स इन तीन क्रियाओं के द्वारा वायु गर्म होती है।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर विकिरण और पार्थिव विकिरण में क्या अंतर है? सौर विकिरण और पार्थिव विकिरण में अंतर बताना है। आंसर है, सौर विकिरण में ताप का विसर्जन सूर्य द्वारा होता है, जबकि पार्थिव विकिरण में सूर्य द्वारा पृथ्वी पर आए ताप को पृथ्वी द्वारा पुनः विसर्जित किया जाता है। मीन्स सौर विकिरण में ताप का विसर्जन सूर्य के द्वारा होता है और पार्थिव विकिरण में पहले सूर्य से पृथ्वी ताप प्राप्त करती है, फिर वह धीरे धीरे करके जो बाहर निकालती है उसे वह पार्थिव विकिरण कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दीर्घोत्तरीय। ताप को प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन कीजिए, यानी कि कौन कौन से तत्व या कारक ताप को प्रभावित करते हैं। हमारा आंसर है कि ताप को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक निम्नलिखित हैं। नंबर एक, सूर्य की किरणों का झुकाव। सूर्य से आने वाली किरणें प्रायः समानांतर होती हैं, किंतु पृथ्वी की गोलाई के कारण उसके विभिन्न भागों में अलग अलग कोणों से पहुंचकर प्रभाव डालती हैं। भूमध्य रेखा पर सीधी और ध्रुवों पर तिरछी पड़ती हैं, तिरछी किरणें पड़ती हैं। लंबवत किरणें कम क्षेत्रों पर पड़ती हैं, अतः इनके द्वारा अधिक ताप मिलता है। तिरछी किरणें अधिक क्षेत्र में फैलती हैं, तो जो तिरछी किरणें होती हैं उन्हें अधिक दूरी तय करनी पड़ती हैं और वो ज़्यादा दूरी तक फैलती हैं। इसका सेकंड पॉइंट है, वायुमंडल में किरणों द्वारा तय की गई दूरी। तिरछी किरणों को लंबवत किरणों की अपेक्षा वायुमंडल में अधिक दूरी तय करनी पड़ती है। अधिक दूरी तय करने से उनका विखराव, परावर्तन, अवशोषण आदि अधिक अवशोषण आदि अधिक होगा, जिससे ताप की तीव्रता कम हो जाएगी। थर्ड है इसका समुद्र सतह से ऊंचाई। समुद्र तल से जैसे जैसे ऊंचाई पर जाते हैं तापमान में कमी आती जाती है। सामान्यतः प्रति एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री सेल्सियस ताप कम हो जाता है। स्टूडेंट्स, मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगी, ये जो लिखा है इस क्वेश्चन में एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर, यहाँ आपको ये दस दिख रहा होगा, लेकिन ये दस नहीं है, इसका मतलब है एक डिग्री सेल्सियस ताप कम हो जाता है। फोर्थ है दिन की अवधि। तो दिन की अवधि, दिन की अवधि जितनी लंबी होगी सूर्य से प्राप्त ताप की मात्रा उतनी ही अधिक होगी। ग्रीष्म ऋतु में दिन की अवधि बढ़ जाने से ताप अधिक प्राप्त होता है। कहने का तात्पर्य यह है कि दिन जितना बड़ा होता है उतने ही अधिक ताप की मात्रा हमें सूर्य से प्राप्त होती है। तो यह दिन की अवधि पर भी निर्भर करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, साधारण तापमापी का नामांकित रेखा चित्र बनाकर समझाइए। यानी इस क्वेश्चन में हमें इसका आंसर भी देना है और इसके साथ ही हमें इसमें चित्र भी बनाना है, मतलब आंसर भी लिखना है और चित्र भी बनाना है। तो आंसर है, तापमान मापन के लिए तापमापी अथवा थर्मामीटर का प्रयोग किया जाता है। यह कांच की मोटी दीवार वाली कोशिका नली का बना होता है। इसका निचला सिरा घुंडी नुमा होता है। इसका आविष्कार सेल्सियस नामक वैज्ञानिक ने किया था। यह तापमापी जीरो डिग्री से सौ डिग्री सेल्सियस तक सौ समान भागों में बटा रहता है। इसमें जल के हिमांक के लिए शून्य डिग्री सेल्सियस तथा क्वथनांक के लिए सौ डिग्री सेल्सियस लिखा जाता है। अब स्टूडेंट्स, ये है थर्मामीटर का चित्र, तो आपको यह चित्र भी बनाना है। आपको ये बुक में मिल जाएगा, सभी की बुक में, तो आप बुक में देखकर चित्र बनाएंगे। हो सकता है यहाँ पर आपको ठीक से समझ में नहीं आ रहा हो क्योंकि उसके पॉइंट यहाँ पर क्लियर नज़र नहीं आ रहे हैं, लेकिन आपको बुक में से बनाना है और जैसा है सेम टू सेम वैसा ही बनाना है। Thanks for watching.